राम के वेतन में 40 परसेंट की कमी की गई और उसके बाद उसमें 40 परसेंट की वृद्धि की गई तो उसके वेतन में वृद्धि या कमी प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो हम कहेंगे कि इसका आंसर 40 गुणे चालीस सोलह सौ हो जाएगा अपान सौ, यानी कि सोलह परसेंट की कमी हो जाएगी। तो ये दोस्तों कैसे आ रहा है, इसको अगर सीखना आपको है तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है, इसमें कमी दी हुई है और बाद में वृद्धि दी हुई है, यानी कि दो क्रियाएं हो रही हैं, एक कमी की हो रही है और एक वृद्धि की हो रही है। तो इसके लिए हमें रिजल्टेंट वृद्धि या कमी ज्ञात करना होता है। तो रिजल्टेंट के लिए हम R equal to resultant R equal to सबसे पहले क्या दिया हुआ है, कमी। तो कमी को हम क्या करेंगे, माइनस के साथ में लिखेंगे और उसके बाद वृद्धि को प्लस के साथ में लिखेंगे। अब उसके बाद क्या करेंगे, जो माइनस चालीस और माइनस प्लस चालीस को गुणा करेंगे तो प्लस और माइनस का जब गुणा होता है तो माइनस हो जाता है, माइनस साइन लिख लेंगे और फिर ये चालीस माइनस चालीस और ये प्लस चालीस यहाँ पे हमने लिख लिया और साइन माइनस हो गया तो माइनस यहाँ लिख लिया, अपान में सौ कर देंगे। अब जीरो से जीरो कट कर लेंगे, अब चालीस से चालीस कट जाएगा, अब चार चौक को सोलह यानी कि माइनस में आ रहा है। तो हम क्या कहेंगे, अगर रिजल्टेंट माइनस में आता है तो इसका मतलब होता है कि कमी होती है। तो हम कहेंगे कि वेतन में सोलह परसेंट की कमी हुई है। ठीक है, इसके लिए आप सूत्र भी लिख सकते हैं कि अगर किसी वेतन हो या कोई सामान हो उसमें बराबर मात्रा में कमी हो फिर बाद में वृद्धि हो, उसके लिए जो रिजल्टेंट वृद्धि या कमी का प्रतिशत होता है वो होता है, मान लीजिए कोई यक्स परसेंट कमी या वृद्धि हो रही है तो यक्स का स्क्वायर करते हैं अपान में हंड्रेड करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जब अगली वीडियो लाएं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you, thank you so much.